Hello guys, welcome back to my YouTube channel safety management study. Guys, आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है how to become a safety officer. हम सेफ्टी ऑफिसर कैसे बन सकते हैं इसके बारे में जानेंगे। अगर आप जानना चाहते हैं कि आप सेफ्टी ऑफिसर कैसे बनेंगे तो ये वीडियो आपके लिए है, वीडियो को पूरा देखें। इस वीडियो में हम जानेंगे एक सेफ्टी ऑफिसर होने के लिए हमारे पास क्या-क्या कोर्सेस होने चाहिए, हमें कौन सा कोर्स करना होगा, इन सेफ्टी कोर्स को करने में खर्चे कितने आएंगे, यानी कितनी की लागत होगी, और ये हम कहाँ से कर सकते हैं, कौन-कौन से कॉलेज हैं, कौन-कौन से इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ से हम सेफ्टी कोर्स कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं टोटल फोर सेफ्टी कोर्सेज़ के बारे में बताऊंगा जो कि आप कर सकते हैं अगर आप सेफ्टी ऑफिसर बनना चाहते हैं तो। सबसे आपको मिनिमम क्या कोर्सेज़ करने होंगे और सबसे बेस्ट कौन सा कोर्स है इसके बारे में जानेंगे, तो एक एक करके चलिए देखते हैं। फर्स्ट है diploma in fire and safety या डिप्लोमा इन इंडस्ट्रियल सेफ्टी। दोनों कोर्स लगभग एक जैसे हैं, इन्हें आप करके सेफ्टी ऑफिसर बन सकते हैं। इसकी जो ड्यूरेशन है वन ईयर की है, यानी आपको इस कोर्स को करने के लिए वन ईयर का समय लगेगा। इसे कौन-कौन कर सकता है, तो इसे वो कर सकते हैं जो टेंथ पास है या ट्वेल्थ पास आउट है, ये दोनों कर सकते हैं। इस कोर्स को करने के लिए खर्चे कितने आएंगे, तो on average forty five thousand to fifty thousand आपको लगेगा, यानी पैंतालीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार तक की आपकी फ़ीस लग सकती है इसमें। अगर आप diploma in fire and safety करना चाहते हैं जिसका ड्यूरेशन वन ईयर है, तो आप कहाँ कहाँ से कर सकते हैं। इसके लिए काफ़ी सारे कॉलेज हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं, जिसमें है Green World Group, N I F S C, N I S F E, N I S T, N I F S, ये सारे कॉलेज हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ से आप ये कोर्स कर सकते हैं। इस कोर्स को करके आप इंडिया में जॉब कर सकते हैं एज ए सेफ्टी ऑफिसर। इस कोर्स को करने के बाद जॉब मुश्किल से मिलता है, लेकिन इससे आप सेफ्टी ऑफिसर बन सकते हैं। अगर आप गल्फ कंट्री में या सेफ्टी ऑफिसर जॉब करना चाहते हैं तो इसके साथ आप कर सकते हैं नेबोश आई जी सी, जिसकी फीस है forty five thousand to sixty thousand. Second course है B S C in fire and industrial safety. इस कोर्स का ड्यूरेशन है थ्री ईयर, यानी इस कोर्स को करने में आपको तीन साल लगेगा। इसके लिए कौन-कौन एलिजिबल है, तो जो भी बच्चा ट्वेल्थ पास है, जिसका बैकग्राउंड फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है, यानी स्ट्रीम जो है ट्वेल्थ का साइंस है, वो ये इस कोर्स को कर सकता है। इस कोर्स के लिए आपको पूरा खर्चा आएगा साठ हज़ार से सत्तर हज़ार तक का। इसके अंदर आप इस कोर्स को कर सकते हैं। इस कोर्स के लिए काफ़ी सारे कॉलेजेज हैं, जैसे कि I C F S, N I F S, Green World, इन सब कॉलेज से आप ये कोर्स कर सकते हैं। अगर इसके साथ आप नेबोश आई जी सी करते हैं तो आप गल्फ में जा सकते हैं, इंडिया के बाहर भी as a safety officer job कर सकते हैं। थर्ड कोर्स है ए डी आई एस, यानी advance diploma in industrial safety. इसका जो ड्यूरेशन है वन ईयर का है, यानी इस कोर्स को करने के लिए आपको एक साल का समय लगेगा। इसके लिए कौन-कौन एलिजिबल है, अगर आपने बी एस सी किया है, अगर आपके पास थ्री ईयर का डिप्लोमा है, या अगर आपने बी टेक किया है तो आप इस कोर्स को कर सकते हैं। इस कोर्स में टोटल कॉस्ट आएगा forty five thousand to sixty five thousand, यानी पैंतालीस से पैंसठ हज़ार तक का आपका इसमें खर्च आएगा। इस कोर्स को आप किसी भी स्टेट में कर सकते हैं, हर एक स्टेट में लगभग इसके कॉलेजेस हैं जो कि state board of technical education से अप्रूव होते हैं।
बेटर होगा अगर आप एमएसबीटी से करते हैं, Maharashtra state board of technical education से अगर आप ये कोर्स करते हैं तो काफ़ी अच्छा है। इसके लिए काफ़ी सारे कॉलेजेज हैं। आप जानना चाहते हैं कौन कौन से कॉलेज हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक दिया है, वहाँ पे क्लिक करें, आपको इसके बारे में मालूम चल जाएगा। फोर्थ है BTech in safety and fire engineering. इसका जो ड्यूरेशन है फोर इयर्स का है, यानी इस कोर्स को करने में आपको चार साल लगेंगे। इसके लिए कौन कौन एलिजिबल है, अगर आप ट्वेल्थ पास हैं साइंस स्ट्रीम से तो आप इस कोर्स को कर सकते हैं। इसके लिए काफ़ी सारे कॉलेज हैं। सबसे पहला है विक्रम यूनिवर्सिटी, सेकेंड है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी। तो ये चार अलग अलग सेफ्टी कोर्सेज हैं जिसे आप करके सेफ्टी ऑफिसर बन सकते हैं, as a safety officer job कर सकते हैं।